हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ एक बहुत ही आसान ट्रिक जो enzyme kinetics के numericals भी बहुत आसान करती है। ठीक है, enzyme kinetics का CSIR NET exam में क्वेश्चन ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट ईयर हर बार आता रहता है। ठीक है, तो इस बार भी बहुत अच्छे चांसेस हैं कि enzyme kinetics के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आए और वो भी न्यूमेरिकल वाला। और कौन से टाइप का न्यूमेरिकल आएगा इसका भी एक एनालिसिस मेरे पास है। ठीक है, अगर आप देखोगे जून 2012 से लेकर जून 2024 तक क्वेश्चंस कैसे आए हैं, आ, जो रेट कांस्टेंट्स है के एम के टू, उसके बाद टर्नओवर नंबर, उसके बाद ईटा, फिर से रेट या रेट कांस्टेंट, टर्नओवर नंबर और R max, rate constant, turnover number, eta. मतलब अगेन यहाँ पे हमें लग रहा है कि रेट कांस्टेंट के ऊपर शायद क्वेश्चन फिर से आएगा। अब रेट कांस्टेंट कौन सा, तो के टू रेट कांस्टेंट पूछा जा सकता है, आर मैक्स आर पूछा जा सकता है, या फिर के एम मतलब माइकलिस मेंटेन कांस्टेंट, इसके ऊपर सवाल आने के चांसेस हैं। ठीक है, सो आ, ये जो के एम का वैल्यू है, माइकलिस मेंटेन कांस्टेंट का वैल्यू है, ये एग्जैक्टली होता क्या है सबसे पहले ये समझ लेते हैं, और उसके बाद बहुत आसान से दो ट्रिक्स मैं बताने वाला हूं आपको। ठीक है, तो सबसे पहले तो आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि जो मॉक टेस्ट की तलाश में है, CSIR NET का एक्चुअल एग्जाम पेपर जो तलाश रहे हैं कि पिछले साल कैसे क्वेश्चंस आए थे, उसके पहले कैसे आए थे, तो वो सारे एग्जाम पेपर्स पिछले तीन साल के हमने यहाँ पे हमारे IFAS के फ्री ऐप पे अपलोड करके रखे हैं। आज ही जाइए उनको आ, उन एग्जाम्स को अटेम्प्ट करिए। मान लीजिए फरवरी 2022 का एग्जाम आप दे रहे हो और उसका स्कोर आपका आ गया, आप सिंपली, आपको सिंपली जाके क्या करना है कि CSIR NET फरवरी 2022 का कट ऑफ देखना है, वो भी इसी हमारे IFAS के ऐप में है, अवेलेबल है, या फिर हमारे वेबसाइट पे भी है। जाके सिर्फ चेक करना है कि आपका परफॉर्मेंस कैसा रहा, क्या आप JRF क्लियर कर रहे हो, क्या आप LS क्लियर कर रहे हो, तो आपका प्रिपरेशन सही ट्रैक पे जा रहा है कि नहीं, ये आपको यहाँ से पता चलेगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि एंजाइमेटिक एक्शन होता क्या है। एंजाइमेटिक एक्शन में एक एंजाइम होता है, उसके ऊपर सबस्ट्रेट आके बाइंड करता है। सबस्ट्रेट बाइंड करने की वजह से एक्टिवेशन एनर्जी रिड्यूस होता है और सबस्ट्रेट का प्रोडक्ट में कन्वर्जन होता है। ठीक है, इस मैकेनिज्म को कहा जाता है लॉक एंड की मैकेनिज्म। ठीक है, अब ये जो लॉक एंड की मैकेनिज्म है, लॉक एंड की मैकेनिज्म, ये मैकेनिज्म क्या-क्या चीजें हमें करके देता है। तो सबसे पहले तो एंजाइम का ऑप्टिमम ओरिएंटेशन, सही ओरिएंटेशन में एंजाइम सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल को आ, जो भी रिएजेंट होगा उससे आ, उस, उसके, उसके सही आ, क्या कह सकते हैं, सही एंगल में या स्टेरिक हिंड्रेंस कम हो या एक्टिव साइट सही डायरेक्शन में है, ऐसा ओरिएंट कर देता है, जिसकी वजह से रिएक्शन का रेट बढ़ता है।
Reaction pathway requires lower activation energy, activation energy lower होता है। और एक पीएच और टेम्परेचर डिपेंडेंस होता है कि एक आ, हमारे बॉडी का टेम्परेचर है seven point, sorry, thirty seven degree Celsius और पीएच होता है सेवन पॉइंट फोर ब्लड का, तो इस टेम्परेचर पे मैक्सिमम एंजाइमेटिक एक्शन आता है। तो अब ये जो लॉक एंड की मैकेनिज्म है, ये मैकेनिज्म मैथमेटिकली कैसे एक्सप्लेन किया है, तो वो किया है माइकलिस मेंटन इक्वेशन में। यहाँ पे एंजाइम ये सबस्ट्रेट के साथ बाइंड करता है, ये यहाँ पे फ्री एंजाइम है, ठीक है, ये बाउंड फॉर्म है एंजाइम का, एक फ्री एंजाइम है, एक एंजाइम का बाउंड फॉर्म है, और यहाँ पे अगेन एक फ्री एंजाइम है, ठीक है। सो फ्री एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ बाइंड करता है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनता है जो ब्रेक होता है। ब्रेक होने के बाद फ्री एंजाइम प्लस प्रोडक्ट्स ये वापस मिल जाता है हमें, ठीक है। और ये माइकलिस मेंटन इक्वेशन से एक्सप्रेस किया जाता है, जहाँ पे R is equal to K two E zero S upon K M plus S. S ये सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन है, ई जीरो ये एंजाइम का इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है, और ये जो K two into E zero है इसको आर मैक्स कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो के एम है, ठीक है, सो ये दो पैरामीटर्स यहाँ पे हमें आ, मिलते हैं इस एंजाइम माइकलिस मेंटन इक्वेशन में, के एम है और आर मैक्स है। ये दो पैरामीटर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमें एंजाइमेटिक एक्शन कितना इफेक्टिव है ये बताते हैं, ठीक है। तो अब आ, ये के एम और आर मैक्स कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, तो वो है लाइन वीवर बर्क प्लॉट। इसी को डबल रेसिप्रोकल प्लॉट भी कहा जाता है, क्योंकि अगर ये वन अपॉन आर है इसको वाई कह दिया और वन अपॉन एस है इसको एक्स कह दिया, ठीक है। तो ये K M upon R max ये बन जाएगा स्लोप और वन अपॉन आर मैक्स ये बन जाएगा इंटरसेप्ट, ठीक है, वन अपॉन आर मैक्स ये बन जाएगा इंटरसेप्ट, ओके। अब आ, यहाँ पे अगर हम ये ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ये ग्राफ कुछ इस तरह का स्ट्रेट लाइन आएगा, ठीक है, ये ग्राफ कुछ इस तरह का स्ट्रेट लाइन आएगा। अगर हमने वाई एक्सिस पे one upon R, X axis पे वन अपॉन एस ऐसा अगर हमने प्लॉट किया है, ठीक है। अब ये वाला जो पॉइंट है ये वन अपॉन आर मैक्स है, ठीक है, और ये स्लोप आता है के एम अपॉन आर मैक्स, ठीक है। सो अब सवाल कैसा आएगा एग्जाम में कि मान लीजिए स्लोप दिया है, इंटरसेप्ट दिया है और आपको पूछा जाएगा कि के एम का वैल्यू कैलकुलेट करो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, intercept is equal to one upon R max, तो सबसे पहले आर मैक्स कैलकुलेट करो, और slope is equal to K M upon R max.
ठीक है, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो स्लोप इंटू आर मैक्स करना पड़ेगा। तो यहाँ से पहले आर मैक्स कैलकुलेट करो, फिर आर मैक्स यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो और आर मैक्स इंटू स्लोप करो तो के एम आ जाएगा। ठीक है, ये प्रोसेस काफी लंबा है। ठीक है, दो स्टेप्स में कैलकुलेशन करने पड़ेंगे। क्या हम यही कैलकुलेशन सिंगल स्टेप में कर सकते हैं? तो यही पे आती है हमारी ट्रिक। ट्रिक क्या है कि अगर के एम कैलकुलेट करना है तो पहले आर मैक्स कैलकुलेट करो, फिर स्लोप इंटू आर मैक्स करो, मत करो, डायरेक्टली स्लोप अपॉन इंटरसेप्ट करो। ठीक है, सो यहाँ पे वन बाय आर को अगर आप वाई कह रहे हो और वन बाय एस को अगर आप एक्स कह रहे हो तो directly slope divided by intercept, इस स्ट्रेट लाइन का स्लोप डिवाइडेड बाय इंटरसेप्ट करोगे तो के एम डायरेक्टली आ जाएगा, और इंटरसेप्ट का रेसिप्रोकल लोगे तो आर मैक्स भी डायरेक्टली आ जाएगा। ठीक है, सो ये दो ट्रिक्स याद रखिए, ये दो ट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये numericals बहुत आसान करा देती हैं आपके। ठीक है, और दो ट्रिक्स हैं, आ, दो और क्वांटिटीज होती है जो एंजाइम के एफिशिएंसी को आ, या एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के कन्वर्जन रेट को डिनोट करती है। सबसे पहला है टर्नओवर नंबर। टर्नओवर नंबर ये बताता है कि सबस्ट्रेट का प्रोडक्ट में पर सेकंड कितने कन्वर्जन्स करा पा रहा है हमारा एंजाइम। ठीक है, सो ये टर्नओवर नंबर का फॉर्मूला है R max upon E zero. ठीक है, और कैटालिटिक कांस्टेंट है turnover number upon K M. तो मान लीजिए कि अगर टर्नओवर नंबर कैलकुलेट करना है तो आर मैक्स पहले कैलकुलेट करो, फिर एंजाइम कैलकुलेट करो, एंजाइम का कॉन्सेंट्रेशन दिया जाएगा वो यूज करो, और फिर R max upon E zero करो। कैटालिटिक कांस्टेंट कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले टर्नओवर नंबर कैलकुलेट करो, उस टर्नओवर नंबर को के एम से डिवाइड करो। ठीक है, बट एग्जाम में आपको क्या दिया जाएगा, क्वेश्चन में क्या दिया जाएगा, स्लोप और इंटरसेप्ट। तो स्लोप और इंटरसेप्ट से डायरेक्टली टर्नओवर नंबर और ईटा कैलकुलेट करने का तरीका है क्या? तो बिल्कुल है। ये देखिए टर्नओवर नंबर, ये तीसरा ट्रिक है, ये चौथा ट्रिक है, ये दो ट्रिक्स अगेन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डायरेक्टली स्लोप या इंटरसेप्ट से कैसे कैलकुलेट करना है, turnover number is one upon E into intercept, catalytic efficiency is one upon E into slope. तो के एम कैलकुलेट करो, आर मैक्स कैलकुलेट करो, फिर पूरा सॉल्व करो, कुछ कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्टली स्लोप और इंटरसेप्ट के वैल्यू से आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चंस में अप्लाई करके देखते हैं, क्वेश्चंस में आ, ये कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं ताकि ये समझ में आ जाएगा कि कितना फायदे का ये ट्रिक है। ये चार ट्रिक्स हैं। ठीक है, तो सबसे पहला सवाल देखिए, ये जून 2014 में पूछा गया था। In the Lineweaver Burk plot of initial rate inverse versus initial substrate concentration inverse for an enzyme catalyzed reaction uh, following Michaelis-Menten uh, mechanism, the y-intercept is 5000. ठीक है, सो इंटरसेप्ट दिया गया है 5000।
इंटरसेप्ट दिया गया है 5000 और एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन दिया गया है 1 into ten raise to minus nine और पूछा है टर्नओवर नंबर क्या है। तो टर्नओवर नंबर का ट्रिक क्या हमने देखा, simply 1 upon intercept into enzyme concentration. तो ये 4 मार्क का सवाल है और एक झटके में आपको आंसर मिल जाएगा। ये आता है 1 अपॉन इंटरसेप्ट है 5000 और 1 into ten raise to minus nine. Solve करोगे तो ये आता है 2 into ten raise to five. एक झटके में, एक स्टेप में आंसर मिल जाएगा और 4 मार्क्स आपकी जेब में है। ठीक है, सो ये ट्रिक इसीलिए मैं कहता हूं कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है और बहुत ही काम का ट्रिक है। एक और सवाल सॉल्व करते हैं। यहाँ पे तो टर्नओवर नंबर पूछा था, एक और सवाल देखिए। For an enzyme substrate reaction a plot between 1 by V and 1 by zero yields a slope of 40। ठीक है, तो स्लोप दिया है 40 और एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन दिया है 2.5, बट ये माइक्रोमोलर में है इसीलिए इसको मोलर में कन्वर्ट कर लीजिए into ten raise to minus six. पूछा क्या है, कैटालिटिक एफिशिएंसी। बस हमारा ट्रिक क्या है, catalytic efficiency is 1 upon slope into enzyme concentration. Again एक स्टेप में क्या आंसर आ गया, 1 अपॉन स्लोप है 40 मल्टीप्लाइड बाय एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन है 2.5 into ten raise to minus six, ये आ जाएगा ten raise to four. Fourth option answer है। देखो आपको आ, आप ये, ये भी नोट करना कि कितना आसान कैलकुलेशन है, वो बात तो और है, अब तो कैलकुलेटर्स अलाउड है तो हमें कोई टेंशन ही नहीं है। बट एक चीज़ याद रखना, कितनी जल्दी हम ये सॉल्व कर पा रहे हैं। हमें 30 सेकंड भी नहीं लगे ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, क्योंकि हमें ये वाला ट्रिक पता था। ठीक है, सो ये जो चार ट्रिक्स, ये जो चार ट्रिक्स स्लोप और इंटरसेप्ट से कैलकुलेशन वाले बताए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और सवाल देखते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, मुझे ये देख, ऐसे क्वेश्चंस देखकर बहुत मज़ा आता है। बहुत लंबा क्वेश्चन है, बहुत सारी जानकारी दी है, स्टूडेंट्स क्वेश्चन देखकर ही डर जाएंगे, बट क्या डरने वाली बात है यहाँ पे, 2 सेकंड में इसका भी आंसर आ जाएगा। देखिए CO2 plus H2O giving H plus plus HCO3 minus, ऐसा रिएक्शन दिया है। The reaction above was catalyzed by an enzyme bovine carbonic hydrase anhydrase at pH 7.1 and temperature 0.5 degree Celsius for an enzyme concentration of 2.8 into 10 raised to minus 9। चलो ये एक चीज दी है, एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन दिया है 2.8 into 10 raised to minus 9 moles per litre, मतलब molar. The slope of the double reciprocal plot, चलो स्लोप दिया है 2.576 into 10 raised to minus 4, whereas maximum rate मतलब V max दिया है 1.2 into ten raise to four. The value of the Michaelis Menten constant. तो यहाँ पे इस बार क्या पूछा है, के एम पूछा है, ठीक है। अब के एम कैसे कैलकुलेट करेंगे? के, यहाँ पे आप slope is equal to K M upon V max ये यूज कर सकते हो। हमें क्या पता है, slope is equal to K M upon V max, बस। तो स्लोप अगर पता है तो के एम क्या आएगा, V max into slope. Simple multiplication करो, वी मैक्स क्या है 1.2 into ten raise to four, slope क्या है 2.576 into ten raise to minus four. Simple multiplication करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली 3.1 के आसपास आंसर आ जाएगा, जो है फोर्थ ऑप्शन। नोटिस करिएगा ये भी 30 सेकंड में हमने सॉल्व कर लिया, ज़्यादा समय ही नहीं लगा हमें, ठीक है। सो लंबा क्वेश्चन है, 4 मार्क का क्वेश्चन है, बहुत सारी जानकारी दी है। क्या हमें इसकी ज़रूरत पड़ी? नहीं। क्या हमें इसकी ज़रूरत पड़ी? नहीं। क्या हमें इसकी ज़रूरत पड़ी? इन तीनों वैल्यूज़ को आपको सिर्फ दिया जा रहा है गुमराह करने के लिए, आपको डराने के लिए कि बहुत सारे वैल्यूज़ दिए गए हैं numericals में और आप डर जाओगे और ये सवाल सॉल्व नहीं करोगे। तो याद रखिएगा, ऐसे पैतरे, ऐसे, आ, ऐसे अलग-अलग तरीके आपको डराने के लिए एग्ज़ाम में पेपर सेटर्स हमेशा इस्तेमाल करते रहते हैं। बट आप अगर स्मार्ट हो, आपको ऐसे ट्रिक्स पता है, तो आप उसके बावजूद 30 सेकंड में 4 मार्क का सवाल भी सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो ये 4 ट्रिक्स याद रखिएगा, K M, R max, turnover number और कैटालिटिक एफिशिएंसी कैलकुलेट करने के लिए, किससे? लाइन वीवर बर्क प्लॉट के या डबल रेसिप्रोकल प्लॉट के स्लोप्स और इंटरसेप्ट से, ठीक है। ये ट्रिक कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइए मुझे, ठीक है। और ऐसे ही और कौन-कौन से टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस आपको चाहिए ये मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। और जाने से पहले एक रिमाइंडर देना चाहूँगा, IFAS का फ्री ऐप है, डाउनलोड करिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे previous year question, question papers मिल जाएंगे। स्पेशली पिछले 3 साल के previous year question papers test format में अवेलेबल है। जाइए सॉल्व करिए, देखिए कट ऑफ क्लियर कर पा रहे हो कि नहीं, और ये ट्रिक्स उस कट ऑफ को क्लियर करने के लिए इस्तेमाल करना मत भूलिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट्स में आपके सजेशंस ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching and happy learning.